नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel के एकदम लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने किसान सम्मान निधि की सोलहवीं किश्त जारी कर दी है। किसानों के खाते में दो हज़ार रुपए भी पहुंचने लगे हैं। वहीं दोस्तों, अगर आपके खाते में किसान सम्मान निधि के पैसे नहीं आए हैं तो आपको क्या करना है यह भी हम इस वीडियो में बताएंगे। दरअसल दोस्तों, पहले बात कर लेते हैं किसान सम्मान निधि की सोलहवीं किश्त की। दरअसल दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने आज यानी कि अट्ठाईस फरवरी को पीएम किसान सम्मान निधि की सोलहवीं किस्त महाराष्ट्र के यवतमाल से जारी की है। सोलहवीं किस्त के तहत नौ करोड़ से ज्यादा किसानों के खाते में इक्कीस हजार करोड़ से अधिक की सम्मान राशि सीधे उनके बैंक खातों में ट्रांसफर की गई है। किसानों के खाते में राशि डीबीटी माध्यम से पहुंचाई गई है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत किसानों को सालाना छह हजार रुपए की आर्थिक मदद की जाती है। किसानों के खाते में यह राशि हर चार महीने के अंतराल में दो दो हजार रुपए करके तीन किश्तों में भेजी जाती है। वैसे दोस्तों, आपको यह भी बता देते हैं कि किस तरह के किसानों को यह डीबीटी के माध्यम से राशि नहीं मिलती। ऐसे किसान जिनके परिवार में कोई टैक्स देता हो तो वह इस योजना का लाभ नहीं ले सकते हैं। यानी कि पति या पत्नी में से कोई पिछले साल इनकम टैक्स भर रखा हो तो उसे इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। जो लोग खेती की जमीन का इस्तेमाल कृषि कार्य की जगह दूसरे काम में कर रहे हैं या दूसरों के खेतों पर किसानी का काम करते हैं लेकिन खेत के मालिक नहीं है, ऐसे किसान भी इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते हैं। यदि कोई किसान खेती कर रहा है लेकिन खेती खेत उसके नाम पर नहीं है तो उसे इस योजना का लाभ नहीं मिलता है। अगर खेत उसके पिता या दादा के नाम है तब भी वे इस योजना का फायदा नहीं उठा सकते हैं। अगर कोई खेती की जमीन का मालिक है लेकिन वह सरकारी कर्मचारी है या फिर रिटायर हो चुका है, उसे भी इस योजना से वंचित रखा जाता है। वहीं दोस्तों, मौजूदा या पूर्व सांसद, विधायक, मंत्री को भी पीएम किसान योजना का लाभ नहीं मिलता। अब पात्रों की लिस्ट में प्रोफेशनल रजिस्टर्ड डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, चार्टेड अकाउंटेंट या इनके परिवार के लोग भी आते हैं। किसान होते हुए भी यदि किसी को दस हजार रुपए महीने से अधिक पेंशन मिलती है तो वो भी इस योजना के लाभार्थी नहीं हो सकते हैं। वहीं दोस्तों, अगर आप किसान हैं और आप चाहते हैं कि किसान सम्मान निधि के पैसे आपके पास तुरंत आ जाएं और नहीं आ पा रहे हैं तो आपको क्या करना होगा यह भी हम आपको बता देते हैं। दरअसल दोस्तों, आपके द्वारा भरे गए आवेदन में किसी तरह की छोटी सी भूल भी पीएम किसान योजना के किस्तों से आपको वंचित कर सकती है। अगर आपके खाते में प्रधानमंत्री किसान योजना की राशि नहीं आई है तो सबसे पहले अपना आवेदन स्टेटस चेक करें। वहां आपके द्वारा दी गई जानकारियां जैसे कि जेंडर की गलती, नाम की गलती, आधार नंबर गलत या फिर पता गलत हो तो उसे ठीक करें, तो भी आप किस्त से वंचित रह सकते हैं। अगर इन जानकारियों में से किसी तरह की गलती हो गई है तो उसे तुरंत ही सही कर लें। ऐसा करने से हो सकता है कि अगली किस्त के साथ आपकी राशि आपके खाते में भेज दी जाए। वैसे दोस्तों, एक हेल्पलाइन नंबर भी है, वहां पर भी आप संपर्क करके इससे संबंधित सारी जानकारी या फिर जो भी आपके प्रॉब्लम्स है उसको सॉल्यूशन पा सकते हैं। अगर ईमेल आईडी की बात करें तो PM Kisan underscore I C T at the rate G O V dot in पर जाकर आप शिकायत कर सकते हैं या फिर जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसको लिख सकते हैं। इसके अलावा हेल्पलाइन नंबर एक सौ पचपन दो सौ इकसठ पर कॉल कर कर आप अपनी समस्या का समाधान यहां से करवा सकते हैं। आपको बता दें दोस्तों, किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को सालाना छह हजार रुपए की आर्थिक मदद की जाती है। किसानों के खाते में यह राशि चार महीने के अंतराल में दो दो हजार रुपए करके तीन किश्तों में भेजी जाती है। वैसे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इस तरह की काम की खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।